अगर आपके पास एक लेटेस्ट मॉडल का laptop है और उस laptop के कीबोर्ड में टच पैड के अंदर एक fingerprint का सेंसर है, यानी आप अपने मोबाइल फ़ोन की तरह अब laptop को भी fingerprint से लॉक कर सकते हैं। यहाँ पर फिंगर सेंसर पर अपनी फिंगर को वेरीफाई करवाकर मोबाइल फ़ोन की तरह laptop को अनलॉक कर सकते हैं अपने फिंगर से। तो किस तरह से आप अपने laptop में फिंगर लॉक को सेटअप करेंगे और किस तरह से फिंगर लॉक से laptop को अनलॉक करेंगे, ये हम आपको इस video में बताने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कीबोर्ड में विंडो की प्रेस करेंगे या फिर यहाँ से आपको विंडो के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ से प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करके भी जा सकते हैं या फिर यहाँ से सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ साइड में आपको एक अकाउंट का ऑप्शन मिलता है, जस्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे अकाउंट सेटिंग के ऑप्शन में second number sign in option पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, फेस लॉक, उसके बाद मिलता है fingerprint लॉक, उसके बाद मिलता है पिन लॉक। तो पिन लॉक कैसे सेटअप करते हैं, पिन कैसे चेंज करते हैं और पिन कैसे रिमूव करते हैं, ये मैं लास्ट video में बता चुका हूँ। सो यहाँ पर हम सेकंड नंबर ऑप्शन, यहाँ पर fingerprint को अभी हम इनेबल करके बताने वाले हैं। fingerprint यहाँ पर हम जस्ट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें सेटअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जस्ट नीचे सेटअप के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको गेट स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। बाकी डिटेल आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। जस्ट गेट स्टार्ट, यहाँ पर आपको पिन नंबर टाइप करना है, जो भी आपने पिन सेट कर रखा है। अगर आपने पिन सेट नहीं किया है तो आपको ये स्क्रीन देखने को नहीं मिलेगी। पिन सेट करने के बाद यहाँ पर आ चुका है, फिंगर सेंसर एक्टिव हो चुका है। आपको अंगुली रखनी है अपने फिंगर सेंसर के ऊपर और जिस तरह से आप अंगुली को घुमाएंगे, आगे पीछे करेंगे, साइड से पूरी अंगुली को वेरीफाई करवाएंगे, वैसे वैसे यहाँ पर ये वेरीफाई होता जाएगा। पूरा 100% आपको वेरीफाई करवाना होता है। इस तरह से आप फिंगर को आगे पीछे करते रहिए, अपनी पूरी फिंगर को चारों तरफ से वेरीफाई करवाना होता है। जैसे ही फिंगर वेरीफाई हो जाएगी तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि आपकी फिंगर लॉक के लिए ऐड हो जाती है। तो अब आप अपने मोबाइल फ़ोन की तरह laptop को भी फिंगर से अनलॉक कर सकते हैं और आप चाहते हैं कि एक से अधिक फिंगर ऐड करें तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है ऐड अनदर फिंगर, जस्ट इस पर क्लिक करेंगे और इसी तरह के प्रोसेस को फॉलो करना है। जिस भी फिंगर को आप वेरीफाई करवाना चाहते हैं उस फिंगर को यहाँ पर प्रेस करेंगे, आगे पीछे ऊपर नीचे और चारों तरफ से फिंगर को घुमाकर इस तरह से वेरीफाई करवाएंगे तो ये फिंगर भी आपकी इस तरह से वेरीफाई हो जाएगी। उसके बाद आप दोनों में से किसी भी फिंगर को इस स्क्रीन के अंदर इस जो फिंगर का सेंसर है जस्ट इस पर प्रेस करेंगे तो आपका laptop अनलॉक हो जाएगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि laptop अनलॉक कैसे होगा फिंगर लगाने से, ये भी हम आपको दिखा देते हैं। laptop का स्विच ऑन करने के बाद इस तरह की स्क्रीन आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ से आप अपनी फिंगर को laptop के कीबोर्ड के अंदर जो टच पैड है, टच पैड के अंदर जो फिंगर सेंसर है जस्ट उस पर रखेंगे तो laptop अनलॉक हो जाएगा। तो आप इस तरह से laptop में फिंगर लॉक को इनेबल कर सकते हैं और इस तरह से यूज कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।